जय हिंद दोस्तों, welcome back to TubeTALK। दोस्तों हर हफ्ते की तरह इस हफ्ते भी संडे को मैं आपके लिए स्पेशल ott update वीडियो लेकर हाजिर हूं, जहां पर कुछ नई ott updates जो मेरे पास आई हैं वो मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं। और दोस्तों मैं आपको ये भी बता दूं कि अपडेट्स हमेशा बहुत सारी होती हैं, इसलिए इस वीडियो के दो से तीन पार्ट भी बन सकते हैं। ये पार्ट वन वीडियो है जहां पर जो भी कंफर्म मेरे पास अपडेट्स हैं वो मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं। तो इन सबको जानने के लिए वीडियो को पूरा सुनना। और दोस्तों चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को भाई ज़रूर से सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि ऐसी अपडेट्स मैं आपके लिए हमेशा लेकर आता रहता हूं। सिर्फ ott platform पर रिलीज होने वाली मूवीज़ नहीं, वीकली क्या कुछ कौन से ott platform पर रिलीज हुआ है, web series, movie series, docu series, वो सब कुछ भी आपके साथ शेयर करता रहता हूं। तो मेरे इंस्टाग्राम पे अगर मुझे फॉलो कर लोगे तो वहां पर आपको एक इंस्टाग्राम पोस्ट भी मिल जाएगी इस हफ्ते की सारी रिलीजेस की। आइए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं बिना कोई देरी किए, और सबसे पहले बात कर लेते हैं दोस्तों एक नई मूवी जिसका नाम है इन्फिनिटी पूल, जो कि एक हॉरर थ्रिलर फिल्म है। 2023 की इंग्लिश मूवी है जो कि सिनेमाज में रिलीज हुई थी, और अब दोस्तों इसे जियो सिनेमा के प्लेटफॉर्म पे हिंदी और इंग्लिश दो लैंग्वेजेस में रिलीज कर दिया गया है। तो अगर आपको इन्फिनिटी पूल हॉरर मूवी का इंतजार था तो ये हॉरर थ्रिलर मूवी अब जियो सिनेमा के प्लेटफॉर्म पे ऑलरेडी हिंदी लैंग्वेज में स्ट्रीम कर रही है। इंग्लिश और हिंदी दो लैंग्वेजेस में इसे रिलीज किया गया है। इसके साथ दोस्तों एक बंगाली फिल्म जिसका नाम है शोहरर उश्तोनोमो दिन, इसे दोस्तों अब 25 अगस्त को जी फाइव के प्लेटफॉर्म पे रिलीज किया जा रहा है और ये 2023 की एक सिनेमा रिलीज है। इसके साथ एक और बंगाली फिल्म जिसका नाम है तेनी दा एंड कंपनी, ये भी 2023 की रिलीज है और इसे अड्डा टाइम्स के प्लेटफॉर्म पे अब फर्स्ट सितंबर से रिलीज किया जाएगा। दोस्तों इसके साथ पंजाबी फिल्म लंबरगिनी, जिसे पहले रिलीज किया जाना था 31 अगस्त को चौपाल टीवी के प्लेटफॉर्म पे, अब इसे प्रीपोन कर दिया गया, यानी इसे पहले रिलीज किया जा रहा है। और अब लंबरगिनी मूवी आपको दोस्तों देखने को मिलेगी 24 अगस्त, यानी अगले हफ्ते ही इसे पंजाबी में रिलीज कर दिया जाएगा। लेकिन जिस मूवी की आप लोगों को सबसे ज़्यादा इंतजार है उसका नाम है chal mera putt 2, जिसकी मैंने आपको अपडेट दी थी दोस्तों पिछले तीन वीडियो पहले कि इसकी जो क्रिएटर्स हैं रिदम एंटरटेनमेंट, उनकी तरफ से एक इन्फॉर्मेशन निकल के आई है कि इसको बहुत ही जल्द डिजिटल रिलीज़ किया जाएगा। तो दोस्तों तब से आप लोगों के सवाल आ रहे हैं कि आखिर इसकी release date कब होगी, और मैंने इसे ज़्यादा छानने की कोशिश की है तो जो मुझे पता चला है वो ये है कि इसमें अभी भी अक्टूबर का टाइम लगने वाला है। अक्टूबर वो मंथ है जिसमें इसे दोस्तों रिलीज़ किया जाएगा। डिजिटल पे कौन से ott platform पे रिलीज़ किया जाएगा या वीडियो ऑन डिमांड रिलीज़ होगा, इसकी इन्फॉर्मेशन कुछ भी अभी तक निकल के नहीं आई है, लेकिन इसको मैं लगातार फॉलो कर रहा हूँ और जैसे कोई अपडेट आएगी वो मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा। इसके साथ दोस्तों the last voyage of the Demeter, ये एक ऐसी मूवी है जो 2023।
में सिनेमाज में रिलीज हुई थी, एक इंग्लिश मूवी है और ये अब वीओडी रिलीज होने जा रही है उनतीस अगस्त यानी इसी मंथ के एंड में the last voyage of Demeter को रिलीज कर दिया जाएगा। लेकिन जिसका सबसे ज़्यादा इंतजार है वो है मूवी barbie, जो कि सिनेमाज में रिलीज हो चुकी है और barbie मूवी को काफ़ी सारे कंट्रीज में तो बैन कर दिया गया है, लेकिन जहां भी इसे रिलीज किया गया है लोगों ने इसे खूब एंजॉय किया है। और दोस्तों अब इसके जिनको ott का इंतजार है उन्हें मैं ये बता दूं कि barbie का वीडियो ऑन डिमांड यानी कि वीओडी रिलीज कंफर्म हो चुका है। मूवी दोस्तों अब 5 सितंबर सितंबर फिफ्थ को वीओडी पे रिलीज हो जाएगी, यानी आज से दो हफ्ते बाद ही आपको देखने को मिल जाएगी। लेकिन इसे इंग्लिश के साथ हिंदी में रिलीज किया जाएगा या नहीं, इसकी अभी तक कंफर्मेशन नहीं आई है, जैसे ही आएगी आपको दे दूंगा। इसके साथ दोस्तों Indiana Jones and the Dial of Destiny, इस मूवी का भी दोस्तों ott platform ott release confirm हो चुका है। मूवी रिलीज होने जा रही है वीडियो ऑन डिमांड पे उनतीस अगस्त से, ट्वेंटी नाइन्थ अगस्त से। और जो मेरे पास अपडेट है वो ये है कि इसे हिंदी में भी रिलीज किया जाएगा जब इसे रिलीज किया जाएगा। और इसके साथ दोस्तों the little mermaid movie जो कि वीडियो ऑन डिमांड पे एक महीना पहले रिलीज हो चुकी है, इसका अब हिंदी रिलीज कंफर्म हो चुका है डिस्नी प्लस हॉटस्टार पे। और द लिटिल मरमेड मूवी को डिस्नी प्लस हॉटस्टार पे हिंदी लैंग्वेज में सिक्स सितंबर यानी छः सितंबर से रिलीज कर दिया जाएगा। इसके साथ दोस्तों एक मूवी जिसका आप लोगों को सबसे ज़्यादा इंतजार है, जिसका नाम है एजेंट, जिसे सोनी लिव के प्लेटफॉर्म पे आज से दो महीने पहले रिलीज होना था, लेकिन अभी भी ये मूवी रिलीज नहीं हुई है और लोगों को इंतजार है कि वो अक्किनेनी की इस मूवी को कब देख पाएंगे। तो दोस्तों सोनी लिव के ट्विटर और इंस्टाग्राम हैंडल्स दोनों को मैं फॉलो लगातार कर रहा हूं और जो नई अपडेट है मेरे पास वो ये है कि इसका जो कुछ ott release से पहले एडिटिंग वगैरह होनी थी उसमें कुछ इश्यूज आ गए हैं, जिस वजह से इसको अब डिले कर दिया गया है और कोई टाइमलाइन इसकी प्रोवाइड नहीं की गई है कि इसे अब कब रिलीज़ किया जाएगा। यानी एजेंट मूवी का हमें इंतज़ार करना होगा। लेकिन जो अच्छी अपडेट है वो ये है कि ये मूवी जब सोनी लिव के प्लेटफॉर्म पे रिलीज़ होगी तो इसे हिंदी में भी रिलीज़ किया जाएगा, तो हो सकता है ये वर्थ द वेट हो जाए और एजेंट मूवी हिंदी रिलीज़ के साथ ही आपको देखने को मिले। इस महीने इसके रिलीज़ के चांसेस कम है, सितंबर में इसके चांसेस ज़्यादा बन रहे हैं क्योंकि तब तक मोस्टली सॉर्ट आउट हो जाने चाहिए जो भी इश्यूज इन्हें आ रहे हैं। इसके साथ दोस्तों zara hatke zara bach ke मूवी की अपडेट मैंने आपको प्रोवाइड की थी कि पहले इस मूवी को अगस्त के सेकंड वीक में रिलीज़ कर दिया जाएगा, लेकिन वहाँ पे दोस्तों इसे अब डिले कर दिया गया और अब लिखा हुआ आ रहा है कि इसे पोस्टपोन कर दिया गया है। तो नई अपडेट के हिसाब से दोस्तों अगर आपको zara hatke zara bach ke मूवी का इंतजार था तो ये मूवी दोस्तों अब आपको देखने को मिल सकती है अगस्त के मंथ में ही, लास्ट वीक में ऐसी अपडेट निकल के आ रही है। लेकिन हमें जियो सिनेमा की ऑफिशियल अनाउंसमेंट का ज़रूर वेट करना पड़ेगा इसको कंफर्म करने के लिए, क्योंकि अभी तक की जो एक्सपेक्टेड डेट थी दोस्तों वो अब पोस्टपोन हो गई है और नई डेट है एंड ऑफ सितंबर। लेकिन इसकी ऑफिशियल अनाउंसमेंट जैसे ही आ जाएगी वो भी मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा। इसके साथ दोस्तों rocky aur rani ki prem kahani मूवी जिसे सिनेमाज में रिलीज़ किए हुए अब काफ़ी दिन हो चुके हैं और लोग इसके ott release का इंतज़ार कर रहे हैं, तो दोस्तों एक नई अपडेट इसके हिसाब से जो निकल के आ रही है वो ये है कि 5 सितंबर सितंबर फिफ्थ को इस मूवी को वीडियो ऑन डिमांड यानी amazon prime वीडियो रेंटल्स पे रिलीज़ किया जा सकता है, ऐसी काफ़ी काफ़ी स्ट्रॉन्ग रूमर्स निकल के आ चुकी हैं। तो अगर आपको दोस्तों rocky aur rani ki prem kahani मूवी का इंतज़ार है तो हो सकता है रेंटल बेसिस पे इसे 5 सितंबर से आपको देखने का मौका मिल जाए। वैसे इसकी जो ऑफिशियल डेट amazon prime पे रिलीज़ किया है, जब ये सभी यूजर्स के लिए फ्री हो सकती है, वो है 22 सितंबर। यानी अगर आपको इंतज़ार तो थोड़ा सा और करिए इंतज़ार, हो सकता है रेंटल पे देखने को मिल जाए। और रेंट आप पे करेंगे ऐसा तो मुझे नहीं लगता, आप कुछ ना कुछ जुगाड़ करके जिस दिन रेंटल पे रिलीज़ हुई वैसे ही की वैसे आप देख लेंगे बिना कोई ज़्यादा पैसे खर्च किए। इसके साथ दोस्तों एक मूवी जिसके लिए सबसे ज़्यादा आपके मैसेज आते हैं वो The kerala story. और The kerala story की अभी तक तो कोई अपडेट निकल कर नहीं आ रही थी कि कब इसे रिलीज़ किया जाएगा, लेकिन अभी इसके क्रिएटर्स ने एक रीसेंट इंटरव्यू में जो उन्होंने ott play के साथ किया है वहाँ उन्होंने ये अपडेट दिया है कि वो ऑलरेडी फाइनलाइजेशन स्टेजेस में है इसके ott release के, यानी कि ott platform confirm हो चुका है, डील कंफर्म हो चुकी है। बस अब जो है आपको इंतज़ार करना है एक सरप्राइज अनाउंसमेंट का, बहुत ही जल्द जो आपको दे दी जाएगी। तो ये वर्ड्स हैं उनके, इसके क्रिएटर्स के, जिन्होंने इंटरव्यू में बोला है कि ott कंफर्म हो चुका है हमारी तरफ से और बहुत ही जल्दी आपको सरप्राइज अनाउंसमेंट इसकी मिलने वाली है। तो दोस्तों ऑफिशियल अपडेट का वेट करते हैं, तब तक kerala story का थोड़ा सा और इंतजार कर लेते हैं। इसके साथ दोस्तों जेलर मूवी का काफ़ी लोग इंतजार कर रहे हैं और मैसेज मुझे करते हैं। तो दोस्तों जेलर की अपडेट निकालने की जो मैंने कोशिश की है उसमें मुझे पता चला है कि ये मूवी दो प्लेटफॉर्म्स पे एक साथ रिलीज होगी। तमिल में रिलीज होगी सन नेक्स्ट ऐप पर या ott platform पर, और दूसरी तरफ netflix पर इसकी जो डील है वो 100 करोड़ में हो चुकी है। अब ये टाइम्स ऑफ इंडिया की न्यूज़ है, कितनी कंफर्म्ड है मैं नहीं कह सकता, लेकिन टाइम्स ऑफ इंडिया ने कंफर्म किया है तो हो सकता है इंपॉर्टेंट ही होगा। और दोस्तों यहाँ पर 100 करोड़ की netflix की डील की वजह से जेलर मूवी को netflix के प्लेटफॉर्म पे रिलीज़ किया जाएगा। और ये भी अपडेट निकल के आ रही है कि इसका जो सिनेमा से ott का टाइम है वो सिर्फ और सिर्फ 28 डेज का है, यानी 10 सितंबर, 10 सितंबर वाले वीक में जेलर मूवी आपको ott पे रिलीज होती हुई नजर आ सकती है। हिंदी में रिलीज होगी या नहीं अभी इसको अपडेट मैं कंफर्म नहीं कर सकता, लेकिन जो भी मेरे पास कंफर्म अभी तक की अपडेट आई है वो मैंने आपके साथ शेयर कर दिया है। तो दोस्तों ये कुछ अपडेट्स हैं जो इस वीडियो में शेयर कर रहा है। इसके अलावा दोस्तों gadar 2, ओ माय गॉड, जुगाटो, रामबाणम, घूमर, मिशन इम्पॉसिबल, ब्लू बीटल, इन सब मूवीज़ की अपडेट दोस्तों अगले वीडियो में कवर करेंगे। तो चैनल पे सब्सक्राइब रहोगे तो वो वीडियो भी आपको जल्दी देखने को मिल जाएगा। ये था मेरा एक क्विक वीडियो जहाँ पे मैंने आपको अपडेट दे दी है। इसके अलावा किसी मूवी की अपडेट चाहते हो तो कमेंट कर देना, और अगर मेरे इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो करते हो तो वहाँ पे भी मुझसे चैट कर लेना। Until I get back to the next video, it's goodbye from TubeTALK.